Hello friends, मैं संध्या स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल Sandhya Silai Design पर। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग belt Blouse ki cutting सीखने वाले हैं। अभी तक हम लोग सीख रहे थे simple blouse, four tucks blouse. आज की इस वीडियो में हम लोग फोर टक्स blouse भी रहेगा, उसके साथ में हम लोग बेल्ट भी कट करना सीखेंगे। तो सबसे पहले हमको पूरे कपड़े को ऐसे ओपन करके रख लेना है, ठीक है। और ये हमने डबल फोल्ड में करके रखा हुआ है, तो ऊपर वाला पार्ट हमारा बैक पार्ट है। तो बैक पार्ट की लंबाई हम लेंगे तो जितनी भी blouse की लेंथ रखनी है तैयार, उसमें से एक इंच हम प्लस करके ले लेंगे, ठीक है। तो इस तरह से ये हमने यहाँ पे अपना लंबाई निकाल लिया। इसके बाद नीचे वाला हमारा फ्रंट पार्ट होगा, तो वहाँ पे हम एक इंच प्लस करके लेंगे बैक पार्ट से। तो इस तरह से ये हमने यहाँ पे एक इंच प्लस करके लाइन ड्रॉ कर ली है। अब इसी लाइन पे हम यहाँ पे इसको कट कर लेंगे। तो इस तरह से हमारे लंबाई में फ्रंट पार्ट और बैक पार्ट दोनों निकल आएंगे। अब हम इनको फिर से एक बार फोल्ड कर देंगे, तो इस तरह से हमारे फोर फोल्ड में कपड़ा हो जाएगा। तो ऐसे बराबर से हमें यहाँ पे फोल्ड कर देना है। अब फोल्ड करने के बाद देखो कपड़े के बंद भाग को हम अपनी तरफ रख लेंगे इस तरह से। तो देखिए इस तरह से हमने फोर फोल्ड में ले लिया है। हमारा बैक पार्ट अंदर हो गया है और फ्रंट पार्ट ऊपर साइड। अब हम कपड़े के बंद भाग से गले के लिए ढाई इंच पर निशान लगाएंगे इस तरह से। ये हमने ढाई इंच पर निशान लगाया। इसके बाद गले की लेंथ हमको लेनी होगी साढ़े छः इंच। तो आपको जितनी भी तैयार लेंथ रखनी है उसमें से सिर्फ हाफ इंच प्लस कर लीजिएगा। तो जैसे कि मुझे यहाँ पे तैयार रखनी है साढ़े पाँच इंच, गला तैयार रखना है तो मैंने छः इंच पर लाइन ड्रॉ किया है। इसके बाद इस तरह से एक बॉक्स बना लेंगे, हाफ इंच पर यहाँ पे निशान लगाएंगे और गोलाई दे देंगे इस तरह से। तो ये हमने अपने गले के लिए निशान लगा लिया है। अब कपड़े के बंद भाग से पाँच इंच पर निशान लगाएंगे शोल्डर के लिए। अब वही निशान से जो हमने शोल्डर वाला निशान लगाया है उसके नीचे से, यानी कि उस उसी लाइन पे हम यहाँ पे आर्म होल के लिए साढ़े छः इंच पर निशान लगाएंगे। अब हम इस तरह से एक बॉक्स बना लेंगे। अब ये बॉक्स बनाने के बाद यहाँ पे हमको गोलाई देनी होगी अपने आर्म होल पे, तो बिल्कुल सेंटर से दो इंच पर निशान लगाएंगे और हाफ इंच पर। तो जो हमने दो इंच पर निशान लगाए ये बैक पार्ट में कट करेंगे और फ्रंट पार्ट में हम हाफ इंच कम कर देंगे। तो इस तरह से हमारे बैक पार्ट और फ्रंट पार्ट की गोलाई हो गई आर्म होल की। अब हम सीने का नाप लगाएंगे। तो जितना भी आपका चेस्ट है उसका चौथा भाग कर लीजिएगा और यहाँ पे निशान लगा लीजिए। तो मैं यहाँ पे साढ़े सात इंच पर निशान लगा रही हूँ और इसके बाद दो इंच प्लस कर लेंगे मार्जिन के लिए। सेम ऐसे ही नीचे की साइड कमर पे भी निशान लगाना है, तो जितना आपका कमर है उतना उसका चौथा भाग निकाल के निशान लगा लीजिए, दो इंच मार्जिन ले लीजिए और इस तरह से एक लाइन ड्रॉ कर लीजिए दोनों निशानों को मिला के।
अब हम इधर साइड बेल्ट के लिए निशान लगाएंगे तो गले के पास से हम पाँच इंच पर यहाँ पे निशान लगाएंगे, ठीक है। बेल्ट कट करना है हमको। तो इसके बाद इधर चार इंच हमने देखा, चार इंच नीचे बचा तो इधर साइड हम तीन इंच बचा के यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे इस तरह से तिरछी लाइन। अब देखो हाफ इंच ऊपर की तरफ यहाँ से हमें बढ़ाना है और नीचे की तरफ इस तरह से डाउन करना है और यहाँ पे हमें गोलाई दे देनी है अपनी बेल्ट पे। इसके बाद अब हम टक्स के लिए निशान लगाएंगे तो सबसे पहले ऊपर से बस पॉइंट के लिए नौ इंच पर निशान लगा लेंगे। अब उसी निशान से हम डेढ़ डेढ़ इंच छोड़ते हुए निशान लगा लेंगे चारों तरफ, यानी कि हमें चार टक्स बनाने हैं तो चार टक्स हम यहाँ पे सेम जैसे हम simple Blouse बनाते हैं ना अभी तक सीख रहे थे वैसे ही हमको टक्स बनाना है। बस हमारी बेल्ट जैसे हो गई है तो बेल्ट के पास से हमें नीचे तक अपना टक्स नहीं ले जाना, सिर्फ बेल्ट तक ले जाना है। इस तरह से हमने चार टक्स कंप्लीट किया। तो इतना करने के बाद अब हमको शोल्डर डाउन करना होगा तो हमारा गला लेंथ भी रहेगा बैक पार्ट का, तो गले की साइड से हाफ इंच पर यहाँ पे निशान लगाएंगे और उधर साइड आर्म होल साइड हमारा पूरा कपड़ा रहेगा, ऐसे निशान लगाया। अब हम इसको ऐसे ही कट कर लेंगे पूरे कपड़े को। तो जैसे हमने यहाँ पे निशान लगाया सेम वैसे कट कर लेंगे, अभी बेल्ट नहीं कट करेंगे। तो इस तरह से ये हमको कट कर लेना है। तो देखिए इस तरह से ये मैंने कट कर लिया है और ये जो हमारा साइड से कपड़ा बचा है यहाँ से स्लीव्स निकलेगी और ये जो गला वाला कपड़ा है यहाँ से हुक पट्टी और आई पट्टी निकालेंगे। अभी उसको साइड में रखते हैं। अब देखो क्या करेंगे, अपने बैक पार्ट को निकाल देंगे। अब हम फ्रंट पार्ट को ऐसे रखेंगे और रखने के बाद इसमें अब हमने जो बेल्ट के लिए निशान लगाया है वो कट कर लेंगे और हाफ इंच जो हमने शोल्डर अंदर की साइड डाउन किया था वो कट कर लेंगे। तो इस तरह से ये हमने कट कर लिया है फ्रंट पार्ट। अब इसको पूरा ओपन करके रखेंगे। इस तरह से रखने के बाद बिल्कुल सेंटर से लाइन ड्रॉ कर लेंगे यहाँ पे। तो इस तरह से ये हमने लाइन ड्रॉ किया, जैसे हमने इधर टक्स लगाया सेम ऐसे ही दूसरे साइड भी हमें टक्स लगाना है। तो इस तरह से हमको दूसरे साइड अपने टक्स को छाप लेना है उन्हीं को। और अब हम इनको चाक से डार्क कर लेंगे, हल्का हल्का सा दिख रहे हैं। अब जब आप करोगे ना तो आपको भी अच्छे से समझ में आएगा। तो अब हम इनको बीच से कट कर लेंगे। तो इस तरह से ये हमने कट कर लिया है, अपना फ्रंट पार्ट कंप्लीट कर लिया। अब हम बैक पार्ट लेंगे तो बैक पार्ट को इस तरह से रखना है। अगर आपको बैक पार्ट में गला लेंथ में और बढ़ाना है तो आप बढ़ा लीजिएगा, जितना तैयार रखना है उसमें से हाफ इंच प्लस कर लीजिए। मुझे तैयार रखना है साढ़े आठ इंच, तो मैं यहाँ पे नौ इंच पर लाइन ड्रॉ कर लूँगी नीचे तक। इस तरह से ये हमें लाइन ड्रॉ कर लेनी है। अब ये लाइन ड्रॉ करने के बाद इधर साइड हम एक बॉक्स बना लेंगे, ढाई इंच पर निशान लगाएंगे और यहाँ पे हम गोलाई दे देंगे हाफ इंच की।
तो इस तरह से ये हमने गोलाई दी और ऐसे ही इसको कट कर लेंगे। तो ये देखिए ये हमारा पूरा गला बन गया है। अब इसके बाद नीचे की तरफ हमें टक्स के लिए निशान लगाना होगा। तो कपड़े के बीच से बिल्कुल सेंटर से हमें यहाँ पे चार इंच पर निशान लगाना है। ऊपर की तरफ भी चार इंच पर निशान लगाएंगे। तो यहाँ पे हमें दोनों साइड ऐसे ही टक्स कंप्लीट कर लेना है। तो ये हमने दोनों साइड टक्स कंप्लीट कर लिया है। तो इस तरह से बैक पार्ट कंप्लीट हुआ। अब जो गले के पास से कपड़ा निकला था यहाँ से हम हुक पट्टी और आई पट्टी निकाल लेंगे। तो बीच से इसको दो भागों में कट कर लेंगे। तो ये हो गई हमारी हुक पट्टी आई पट्टी। अब जो सेम हमारी फिटिंग साइड से कपड़ा बचा हुआ था वहाँ से स्लीव्स निकालेंगे। तो आगे की साइड अगर आपका कपड़ा बराबर नहीं है तो उसको बराबर से ऐसे लाइन ड्रॉ कर लीजिएगा। अब उधर वाले कपड़े से हमें कोई मतलब नहीं है क्योंकि वो कट होके निकल जाएगा। तो फ्रेंड्स जो हमने लाइन ड्रॉ किया है उसी लाइन से हम इधर साइड इसकी लेंथ लेंगे स्लीव्स की। तो जितनी तैयार स्लीव्स रखनी है उसमें से हाफ इंच प्लस कर लीजिएगा अगर आपके आगे बॉर्डर है तो, क्योंकि मेरे blouse में यहाँ पे बॉर्डर लगाना है आगे की साइड। तो जब मैं इसकी sttiching बताऊंगी तब आपको अच्छे से समझाऊंगी। लेकिन अभी आपको यहाँ पे अगर आपके बॉर्डर नहीं है blouse में तो आप क्या करेंगे, यहाँ पे डेढ़ इंच प्लस करेंगे लंबाई में, ठीक है। तो यहाँ पे आपको डेढ़ इंच यानी कि जितनी तैयार लेंथ रखनी है उसमें से डेढ़ इंच प्लस करने के बाद यहाँ पे निशान लगाइए। अब उसी निशान से हम नीचे की तरफ ये हमारा आर्म होल साइड जुड़ेगा जाके। तो ये हमको अपने चेस्ट का चौथा भाग निकाल लेना है और यहाँ पे निशान लगा लेना है। इसके बाद इधर साइड एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे यानी कि एक बॉक्स बना लेंगे। अब इतना बॉक्स बनाने के बाद हमको यहाँ पे अपनी आस्तीन का शेप देना होगा। तो डेढ़ इंच पर हम यहाँ पे शेप देंगे, छोटी स्लीव्स में डेढ़ इंच की शेप देते हैं। इस तरह से यहाँ पे हमको लाइन ड्रॉ जो निशान लगाया है ऐसे लाइन ड्रॉ कर लेनी है। अब इसी निशान पर हम यहाँ पे गोलाई दे देंगे। तो इस तरह से ये हमने अपनी आस्तीन का शेप दे दिया जो गोलाई देनी होती है। इसके बाद आगे की साइड से बॉटम का निशान लगाएंगे तो ये हम पाँच इंच पर लगाएंगे। इसके बाद यहाँ पे मार्जिन ले लेंगे तो डेढ़ इंच मैंने मार्जिन ले लिया है और कोने से मार्जिन वाले कपड़े तक निशान तक लाइन ड्रॉ कर लेंगे। इसके बाद फिटिंग वाली लाइन भी ड्रॉ कर लेंगे। अब हम इसको ऐसे ही कट कर लेंगे। तो इस तरह से ये हमारी स्लीव्स की कटिंग हो गई है। अब हम इसको पहले पूरा ओपन करके रखेंगे। तो जो सीधा भाग होगा उसको हम ऊपर की तरफ रखेंगे, यानी कि ये सीधा भाग है, उल्टा भाग नीचे की तरफ है। इस तरह से ओपन करके रखना है। अब दूसरी वाली जो स्लीव्स लेंगे तो इसका भी सीधा भाग हमें अंदर की साइड रख के मिला के रखना है और उल्टा साइड हमें ऊपर रखना है। अब ऐसे रखने के बाद इसको हमको हाफ इंच डाउन करना होगा। तो पहले हम यहाँ पे कोई भी निशान लगा लेंगे जिससे हमें पता चलेगा कि कौन सा भाग हमारा सीधा है कौन सा उल्टा है। तो इस तरह से हमारी स्लीव्स गड़बड़ नहीं होगी। इस तरह से ये हमने ओपन करके रखा। हाफ इंच हमें यहाँ पे अंदर की तरफ एक निशान लगाना है और हाफ इंच बिल्कुल सेंटर पर निशान लगाया। अब यहाँ पे हम ऐसे गोलाई दे देंगे और ऐसे ही इसको कट कर लेंगे। तो ये हमें इस आस्तीन डाउन करनी होती है। तो इस तरह से ये हमने अपनी आस्तीन डाउन कर लिया फ्रंट पार्ट की तरफ। तो अब ये इसके बाद जो हमारा स्लीव्स से कपड़ा बचा हुआ है वहीं से हम पाइपिंग के लिए कपड़ा निकाल लेंगे। तो देखो इस तरह से ये हमारा औरेब में है ना, तो औरेब में ही हम अपनी पाइपिंग के लिए पट्टी निकालेंगे। तो ऐसे अपने कपड़े को पूरा ओपन करके रखेंगे और रखने के बाद पटरी की सहायता से सीधी लाइन ड्रॉ कर लेंगे, यानी कि तिरछी ही रहेगी लेकिन हमारी यहाँ पे और एक में सीधी लाइन ड्रॉ करनी है। और ऐसे ही हम इसको कट कर लेंगे। तो यहाँ से हमारी दो पाइपिंग के लिए और एक पट्टियाँ निकल आएंगी और इतने में हमारा गले के लिए पाइपिंग कंप्लीट हो जाएगा हमारा गला। तो इस तरह से ये हमने पूरे कपड़े की कटिंग कर ली है, यानी कि जितने भी हमें blouse में कपड़े चाहिए होते हैं हमने सारे कटिंग कर ली है। तो फ्रेंड्स इसकी sttiching हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। I hope इतना समझ में आ गया होगा आपको। जहाँ पे भी नहीं समझ में आया है आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हो, मैं आपको रिप्लाई ज़रूर दूंगी। और वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो फ्रेंड्स मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।